आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस सवाल में हमारे पास डिग्री ऑफ association दे रखा है, जो कि है 70% फॉर दिस फॉलोइंग रिएक्शन, मतलब टू ए जो है वो एसोसिएट होके ए होल ट्वाइस बना रहा है, तो इसका डिग्री ऑफ association दे रखा है हमारे पास 70%, और हमसे पूछा गया है कि Van't Hoff factor इस इक्वेशन के लिए क्या होगा। तो आइए देखते हैं इसका हम कैसे निकालेंगे। डिग्री ऑफ association 70% है, मतलब अल्फा हमारा 0.7 होगा, ठीक है। और इक्वेशन हमारे पास क्या है, टू ए ये बन रहा है ए होल ट्वाइस, ठीक है। तो ये कहने का मतलब है अगर हम इस तरह से लिखें तो इनिशियली जो होगा ये हमारे पास 1 होगा, ये 0 होगा, लेकिन एट इक्विलिब्रियम जो होगा ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 1 माइनस अल्फा और ये अल्फा बाई 2। तो जब हम टोटल मोल्स लिखेंगे एट इक्विलिब्रियम तो वो कितना हो जाएगा, टोटल मोल्स एट इक्विलिब्रियम हमारे पास हो जाएगा इन दोनों का सम, ये आएगा 1 माइनस अल्फा बाई 2, ठीक है। और आई क्या होता है, आई होता है moles at equilibrium upon initial moles, तो 1 minus alpha by 2 upon 1 आएगा। तो यहाँ से हम देख सकते हैं आई की जो वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी, 1 माइनस अल्फा कितना दे रखा है 0.7 अपॉन 2, तो ये हमारे पास आई जो आ जाएगा वो हमारे पास आ जाएगा 0.65। तो यही था हमारा Van't Hoff factor इस वाले केमिकल रिएक्शन के लिए, ठीक है। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।